Hey guys, welcome back to my channel happy hours. तो कैसे हैं आप लोग? तो Happy Hours में आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही इजी और बहुत ही सिंपल बट बहुत ज़्यादा टेस्टी वाली रेसिपी। लड्डू तो आपने बहुत खाए होंगे, लेकिन क्या आपने कभी चावल के आटे के लड्डू खाए हैं? अगर नहीं तो रेसिपी बिल्कुल भी मिस नहीं करिएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, एकदम मुंह में घुल जाने वाले, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी वाले चावल के आटे के लड्डू आज हम इस रेसिपी में बनाने वाले हैं। और इनको तोड़ के भी मैं इसका टेक्सचर दिखाती हूँ आपको। देखिए कितने ज़्यादा सॉफ्ट और इतने ज़्यादा टेस्टी है कि आपको खा के एकदम मज़ा ही आ जाएगा। क्योंकि लॉकडाउन चल रहा है और अगर आप सोच रहे हैं कि इन लड्डू को बनाने के लिए आपको मार्केट से सामान लेने जाना पड़ेगा, तो उसकी भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो सारी चीज़ें हम इन लड्डू को बनाने में यूज़ करेंगे वो सब ऑलरेडी आपके घर में अवेलेबल हैं। तो वीडियो को बिल्कुल भी मिस नहीं करिएगा, एक एक स्टेप बहुत अच्छे से फॉलो करें और बहुत ही बढ़िया वाले लड्डू आप घर पे बना के तैयार कर सकते हैं। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो चावल के आटे के लड्डू बनाने के लिए मैंने लिया है एक कप चावल का आटा और इसको मैंने पैन में ले लिया है, क्योंकि हम इस आटे को रोस्ट करने वाले हैं, हल्का सा भूनने वाले हैं। तो गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो करना है आपने और लगातार चलाते हुए इस आटे को हमने करीब पाँच मिनट के लिए भून लेना है। याद रहे, गैस की फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे और कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं होने देना है हमने इस आटे का। तो बहुत ही अच्छे से आपको ध्यान देते हुए इसको लगातार चलाते रहना है। अगर आपके यहाँ चावल का आटा अवेलेबल नहीं है तो बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही ईजी है चावल का आटा घर पर बनाना। आपको क्या करना है, चावल को पहले बहुत अच्छे पानी में धो लेना है, जितनी भी क्वांटिटी में आप आटा बनाना चाहते हो। फिर उसके बाद आपने उसको एक से डेढ़ घंटे के लिए भीगने के लिए छोड़ देना है। पानी में जब एक से डेढ़ घंटा भीगते हुए चावल को हो जाए, आपको उसका पानी नितार लेना है। फिर या तो आप उसको अच्छी धूप में सुखा लें या फिर आप घर पर ही टाल पे उसको सुखा सकते हैं, और जब वो अच्छे से ड्राई हो जाए तो उसको आप उसको पीस के उसका एक बढ़िया वाला चावल का आटा बना सकते हैं। तो करीब पाँच मिनट मुझे इसे लगातार चलाते हुए हो गए हैं और अच्छी ना रोस्ट होने वाली स्मेल इसमें से आने लगी है, क्योंकि अब अगर हम इससे ज़्यादा आप इसको पकाएंगे ना तो इसका कलर चेंज होना स्टार्ट हो जाएगा। तो कलर हमको बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है। तो अच्छी भुनने की स्मेल इसमें से आने लगी है, तो अब इससे ज़्यादा और हम इस आटे को नहीं पकाएंगे। गैस की फ्लेम को बिल्कुल मैंने इस टाइम पे बंद कर दिया है और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कोकोनट पाउडर। अगर आपके पास कोकोनट पाउडर ना हो तो कोकोनट का जो ऊपर वाला छिलका होता है ना, काला वाला, उसको निकाल लें और जो बीच में वाइट वाइट वाला पार्ट होता है उसको अच्छे से आप मिक्सी में घुमा लें, आपका कोकोनट पाउडर बनके तैयार हो जाएगा। तो करीब चार बड़े चम्मच कोकोनट पाउडर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। गैस की फ्लेम को इस टाइम पे इसीलिए बंद किया था क्योंकि हमने आटे को भूना है और इस टाइम गैस की फ्लेम अगर आप ऑन रखते हैं तो जितनी देर आप ये सारा चीज़ें इसमें ऐड करेंगे उतनी देर में चावल का आटा जो होगा जल ना जाए, तो इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखें।
अब इस सारे हमने पाउडर को इसमें आटे में अच्छे से मिला लेना है। गैस को हम वापस से लो फ्लेम पे ऑन करेंगे और दो मिनट के लिए आटे के साथ हमने इस कोकोनट पाउडर को भी भून लेना है। कोकोनट पाउडर को आटे के साथ भूनते हुए आप देख सकते हैं हल्का सा आटे में चिकनापन आने लगा है, क्योंकि कोकोनट पाउडर में भी काफ़ी अच्छी मात्रा में ऑयल होता है। तो यहाँ पे मैंने आटे को कोकोनट पाउडर के साथ दो मिनट के लिए भून लिया है लो फ्लेम पर ही। याद रहे, लड्डू बनाने का जो ये सारा प्रोसेस है आपको लो फ्लेम पे ही करना है, क्योंकि आटा अगर एक बार जल गया तो लड्डू बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे। तो लड्डुओं को मावे वाला टेक्सचर देने के लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ आधा कप घर की मलाई, सबके घर में नॉर्मली अवेलेबल होती है। अब यहाँ आती है मेन इंपॉर्टेंट बात, मैं यहाँ पे आधा कप मलाई यूज़ कर रही हूँ और उसके साथ ही यूज़ कर रही हूँ दो चम्मच के करीब देसी घी। अगर आपके घर में देसी घी अवेलेबल ना हो तो आप यहाँ पे घर की मलाई वाली क्वांटिटी जो है थोड़ी सी ज़्यादा कर ले, एक कप से थोड़ा सा कम। क्योंकि मैं यहाँ पे दोनों चीज़ों का यूज़ कर रही हूँ तो मैंने आधा कप मलाई लिया है, दो चम्मच देसी घी लिया है। आप चाहें तो इसको केवल और केवल मलाई के साथ भी बना सकते हैं। मलाई को यूज़ करने से इसमें जो मावे वाला फ्लेवर आएगा वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आएगा, ज़रूर से ट्राई करिएगा। अब बस हमने क्या करना है, फटाफट से इस मलाई को इस सारे आटे में मिला लेना है। याद रहे वापस से गैस की फ्लेम लो ही रखनी है, बिल्कुल भी हाई फ्लेम पे ये कोई भी प्रोसेस हमको नहीं करना है। एक और इम्पॉर्टेंट बात, अगर आपके घर पे मलाई की क्वांटिटी ज़्यादा अवेलेबल ना हो तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, आधा कप मलाई और घी का यूज़ कर सकते हैं। लेकिन आप किसी भी कंडीशन में घी के साथ मलाई को स्किप नहीं करिएगा, यानी कि मलाई नहीं ऐड करके और घी ऐड कर देंगे अगर, तो लड्डुओं में जो मावे वाला फ्लेवर है ना वो नहीं आएगा। अब बस फटाफट से हमने इस सारी मलाई को इस आटे के साथ मिक्स कर लेना है। लम्स बिल्कुल भी ना रहने दें। अच्छे से इस तरह से जैसे स्पैचुला से मैं दबा दबा के देखिए आटे को मिक्स कर रही हूँ ना मलाई के साथ, इसी तरह से आपने इसको मिक्स करना है। तो यहाँ आप देख सकते हैं मलाई को मैंने आटे के साथ बहुत अच्छे से मिक्स कर दिया है, बहुत ही बढ़िया टेक्सचर आया है इसका। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच इलायची पाउडर, क्योंकि इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर और फ्रेगनेंस आएगी। तो इसको फटाफट से मिक्स कर लेते हैं थोड़ा सा। अगर आपको इलायची का पाउडर नहीं पसंद है या फिर इलायची का फ्लेवर नहीं अच्छा लगता है तो आप यहाँ पे केवड़ा एसेंस का भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी इसमें फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आता है। बस अब फटाफट से इलायची पाउडर को हमने इस सारी चीज़ों में मिक्स कर लेना है। यकीन मानिए आपको 10 मिनट भी नहीं लगेंगे पूरे इस पूरी रेसिपी को बनाने के लिए। बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट और एकदम टेस्टी वाली रेसिपी है। अब यहाँ पे मैंने लिया है पाउडर शुगर, आधा कप है। पाउडर शुगर बनाने के लिए बस आपको क्या करना है, मिक्सिंग जार में चीनी को ऐड करिए, उसको पीस लीजिए, पाउडर शुगर बनके तैयार है। आधा कप पाउडर शुगर लिया है क्योंकि हमने एक कप आटा का यूज़ किया था तो उसमें हमने आधा कप पाउडर शुगर ऐड किया है। ये जो रेशो है बिल्कुल परफेक्ट है। अगर आपको मीठा ज़्यादा नहीं पसंद है आप कम भी कर सकते हैं और अगर ज़्यादा मीठा पसंद है तो और ज़्यादा ऐड भी कर सकते हैं। यहाँ पे आप चाहें तो चीनी के पाउडर की जगह आप यहाँ पे देसी खांड होता है उसको भी यूज़ कर सकते हैं।
अब बस हमने पाउडर शुगर को इस सारे मिक्सचर में मिला लेना है बहुत अच्छे से, कोई भी लम्स नहीं रहे पाउडर शुगर के, बहुत अच्छे से मिलाइएगा। तो यहाँ पे आपकी चाशनी बनाने की टेंशन भी ख़त्म हो गई। शुगर को पाउडर फॉर्म में मिक्स करने से क्या होगा, ये बहुत जल्दी से सारी चीज़ों में मिक्स हो जाएगी। तो क्योंकि ये मिक्सचर बहुत अच्छे से गर्म है और थोड़ी ही देर में क्या होगा ना, चीनी तो है हल्की सी मेल्ट हो जाएगी और पूरे बैटर में बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएगी। तो करीब दो मिनट लगे मुझे इन सारी चीज़ों में शुगर को मिक्स करने में और बहुत अच्छे से शुगर जो है मिक्स हो गई है और इस आटे में भी ना बहुत अच्छी नमी आ गई है। तो शुगर अब बहुत अच्छे से मिक्स हो गई है तो हमने गैस की फ्लेम को ऑफ कर देना है। और अब मेन इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपने इसको ढक कर रखना है। आपको इसको करीब पाँच से छः मिनट के लिए ढक कर रखना है। और यहाँ देख सकते हैं हल्की स्टीम सी बन रही है ना, बस यही हमें चाहिए। इससे क्या होगा, इसमें बैटर में बहुत अच्छे से मॉइस्चर बन जाएगा और लड्डुओं में बहुत अच्छी सॉफ्टनेस आ जाएगी। तो इसको हम छोड़ देते हैं। तो करीब सात मिनट के लिए इस मिक्सचर को मैंने इसी तरह से छोड़ दिया था और बहुत अच्छी मॉइस्चर, बहुत अच्छा मिक्सचर जो है ये बन के तैयार हो गया है और ये बिल्कुल लड्डू बनने के लिए अब परफेक्ट है। तो यहाँ पे देखिए मिक्सचर को मैंने हाथ से बहुत अच्छे से थोड़ा सा मल लिया है और बहुत ही बढ़िया वाली सॉफ्टनेस है। और याद रहे, लड्डुओं के मिक्सचर को आपको बहुत ज़्यादा देर के लिए भी ढककर नहीं रखना है, वरना ये मिक्सचर जो है ठंडा हो जाएगा प्रॉपरली और अगर ये प्रॉपरली ठंडा हो गया तो लड्डुओं को आप शेप नहीं दे पाएंगे। तो बस इन सारी बात का बहुत अच्छे से ध्यान रखें। लड्डुओं में और भी ज़्यादा बढ़िया वाला फ्लेवर देने के लिए मैं यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स यूज़ कर रही हूँ, जिसमें मैंने थोड़े से काजू, बादाम, पिस्ता और किशमिश को यूज़ किया है। आपके पास अवेलेबल हो तो यूज़ करिए, अदरवाइज़ स्किप भी कर सकते हैं। और अब हमने इन सारे ड्राई फ्रूट्स को इसमें मिक्स कर लेना है। तो बस इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ा-थोड़ा मिश्रण आप लेते जाएं और इनको एक लड्डुओं की शेप देते जाएं। बहुत ही आसान है इन लड्डुओं को बनाना। बहुत आराम से देखिए कितने सॉफ्टनेस है और चिकनाई देख सकते हैं कितनी ज़्यादा बढ़िया है। ऑयल बहुत अच्छे से रिलीज़ हो रहा है। जो हमने घी ऐड किया था, जो हमने मलाई ऐड करी थी, उससे बहुत ही ज़्यादा बढ़िया वाला टेक्सचर आया है। तो बस बहुत जल्दी से ये लड्डू बनके तैयार है, एकदम राउंड राउंड शेप में। तो इसी तरह से सारे गोल गोल लड्डू हम बना के तैयार कर लेंगे और देख सकते हैं कितना ज़्यादा बढ़िया देखने में भी टेक्सचर लग रहा है। और यकीन मानिए खाने में आपको इतना मज़ा आ जाएगा कि आप बोलेंगे कि हम तो इसको अब बार-बार बनाएंगे। तो इसी तरह से सारे लड्डुओं को बना के तैयार कर लेंगे। और हाँ, एक और ज़रूरी बात, अगर आपको कभी ऐसा लगता है कि जो मिक्सचर है लड्डुओं का ये ड्राई हो गया है और लड्डुओं की शेप नहीं बन पा रही है प्रॉपरली, तो आप क्या कर सकते हैं, एक से दो चम्मच गर्म दूध को थोड़ा-थोड़ा छींटे लगा सकते हैं आप इस पूरे वाले मिश्रण में और फिर आप इसको अच्छे से मिक्स कर लें। एकदम बढ़िया सॉफ्ट हो जाएगा मिश्रण और बहुत ही परफेक्ट लड्डू बनेंगे। तो इसी तरह से मैं सारे लड्डुओं को पहले बना के तैयार कर लेती हूँ और फिर मैं आपको बताऊंगी कि आप इनको किस तरह से स्टोर कर सकते हैं।
तो यहाँ हमारे लड्डू बनके तैयार हैं, बिल्कुल परफेक्ट वाले। मैंने थोड़ा सा ना चांदी का वर्क रखा हुआ था तो वो भी लगा दिया है और भी ज़्यादा देखने में सुंदर लग रहा है। और अंदर से अब मैं इनको ना तोड़ के दिखाती हूँ कि टेक्सचर देखिए कितना ज़्यादा बढ़िया है। देखिए कितने सॉफ्ट है, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, एकदम मुँह में घुल जाएंगे आपके। और अब आप इनको एयर टाइट कंटेनर में फिल करके हफ्ता भर के लिए फ्रिज से बाहर रख सकते हैं। और अगर आप इनको स्टोर करना चाहते हैं तो फ्रिज में रख के आप इनको एक महीने के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। तो आपको मेरी ये चावल के आटे के लड्डू की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स पे ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, ताकि वो लोग भी बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ बनने वाले इन परफेक्ट लड्डुओं को घर पे बना के तैयार कर सकें। और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं और मेरी पहली बार कोई रेसिपी देख रहे हैं तो चैनल को Subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें और साथ ही साथ बेल बटन ज़रूर दबाएं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टाइम Happy Hours में नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.